जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आप सभी को बता दूं कि आप सभी के लिए 19 डिस्ट्रिक्ट पर भर्ती आ गई है। साथियों, आप जिस भी एआरओ से आते हो तो आप अपने एआरओ को देख लीजिएगा और आपके डिस्ट्रिक्ट जिस एआरओ से आती है तो आप वहां पे जाके अप्लाई कीजिएगा। साथियों, मैं अपने हर एक वीडियो पे आपको बताता हूं कि देखिए तैयारियां कीजिए, आप सभी के जो है भर्ती के नोटिफिकेशन आना चालू हो गए हैं। फिर से बहुत से लोग पूछ रहे थे मेरी मेरे आरओ की भर्ती कब आएगी कब आएगी करके। साथियों देखिए धीरे धीरे सभी के नोटिफिकेशन आ रहे हैं, अपनी तैयारियां जारी रखिए, आप सभी को जल्दी आपकी आरओ का नोटिफिकेशन देखने को मिलने वाला है। तो साथियों, मैं आपको बैक टू बैक दो नोटिफिकेशन दिखाने वाला हूँ, आप देख लीजिएगा आप किस आर किस ए आर ओ से आते हो और आपका डिस्ट्रिक्ट किस ए आर ओ में आता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करता हूँ, आपको नोटिफिकेशन दिखाता हूँ। तो साथियों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी को पता है मेरे अपने YouTube चैनल पर मैं इंडियन Army के बाहर लिया और उसके पेपर से रिलेटेड वीडियो लेकर आता हूँ। साथियों, ये नोटिफिकेशन जो है चरखी दादरी हरियाणा का है। आप जैसा स्क्रीन पर दिख रहे हो, rally notification, army recruiting office Charkhi Dadri Haryana, army recruitment rally. ठीक है साथियों, यहाँ पर आप किस किस पोस्ट के लिए भर्ती होना है यहाँ पर आपको पहले ही बता दिया गया है। सोल्जर जनरल ड्यूटी जीडी के लिए है और सोल्जर क्लर्क के लिए है, स्टोर कीपर और टेक्निकल सोल्जर क्लर्क के लिए है। ठीक है साथियों, यहाँ पर आपको कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट दिया गया है पहले डिस्ट्रिक्ट देख लेते हैं। भिवानी दिया हुआ है, चरखी दादरी दिया हुआ है और महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी दिया हुआ है। ठीक है, हरियाणा से है। तो साथियों, इतने डिस्ट्रिक्ट इसको अप्लाई कर सकते हैं, पांच डिस्ट्रिक्ट बस इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपका रैली होना है चौदह दिसंबर 2021 से इकतीस दिसंबर 2021 के बीच में आपका होना है। और यहाँ आपका स्टेडियम का वेन्यू भी दिया गया है, भीम स्टेडियम भिवानी हरियाणा पर दिया हुआ है। ठीक है साथियों, इसमें एक और कंडीशन दी हुई है कि यहाँ पर साफ दिया दिया हुआ है, the date and venue are tentative and might be change. साथियों, ये बोल रहा है कि आपकी जो भर्ती है चेंज भी हो सकती है। ठीक है, ये टेंटेटिव दिया गया है। I hope कि ये भी ये भर्ती कभी चेंज ना हो, आपका जो शेड्यूल दिया है उसी शेड्यूल पर ये भर्ती हो। बस आगे देखते हुए ये संभावना आपको बता दिया जा रहा है कि चेंज भी हो सकती है करके। साथियों, आपका यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट भी दिया हुआ है, आपका छः जुलाई से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा, तेरह अगस्त तक आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चलेगा। ठीक है साथियों, यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड एक अप्रैल, यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई आप देख लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन ईमेल के द्वारा आपको बता दिया जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन ईमेल पर ईमेल पर भेज दिया जाएगा या फिर आपका जो है इंडियन Army की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा आपके एडमिट कार्ड। साथियों, यहाँ पर एक चीज़ दी हुई है, एक बात यहाँ पर आप गौर कीजिएगा, candidates are permitted और to register and participated in one category only a recruiting air circle I E form एक अप्रैल इकतीस मार्च एडमिट कार्ड। यहाँ पर दिया हुआ है कि आप पहले जो था कि आप कभी दूसरी रैली पर जाके आप दूसरे कैटेगरी चॉइस कर लेते जैसे जीडी का, क्लर्क का, ऐसे करके आप दूसरी दूसरी पोस्ट पर भर्ती देख सकते थे। बाकी अब आपका एक बार जो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा आपको उसी भर्ती पर देखना यहाँ पर दिया हुआ है। जो एक अप्रैल इकतीस मार्च के पहले आपने जो कर दिया है वो लोग उसी भर्ती देखेंगे और इकतीस मार्च और दो इकतीस एक अप्रैल इकतीस मार्च के बाद आप जो पोस्ट को अप्लाई करेंगे उसी पोस्ट पर आप भर्ती देख पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है। और अब हम बात कर लेते हैं पोस्ट की। तो आप यहाँ देख सकते हो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए पोस्ट है और आपका ये साढ़े सत्रह से इक्कीस ईयर तक होना चाहिए और आपका एज जो है काउंट किया जाएगा एक अक्टूबर 2000 से एक अप्रैल 2004 के बीच में आपका एज काउंट किया जाएगा। और आपकी जो हाइट रहने वाली एक सौ सत्तर सेंटीमीटर रहने वाली है और आपका वेट जो है हाइट के हिसाब से लिया गया है। चेस्ट आपका seventy seven plus five impression रहने वाला है। सेकंड जो पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है सोल्जर स्टोर कीपर और टेक्निकल के लिए है। इसमें साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक आपका एज दिया हुआ है और आपका जो हाइट, आपका जो एज रहने वाला है एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच में आपका एज काउंट किया जाएगा। और इसमें हाइट आपकी कम लिया गया है, एक सौ बासठ सेंटीमीटर लिया गया है, ठीक है। चेस्ट आपका पहले जैसा ही है। तो ये था साथियों। और एक और पोस्ट आपको यहाँ देखने को मिलने वाली है सोल्जर टेक्निकल के लिए। ये तो साथियों एक्स ग्रुप के लिए हो जाएगी, ठीक है। आपके लिए ओनली ये पोस्ट के लिए भर्ती निकली हुई है, सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए है और सोल्जर स्टोर कीपर और क्लर्क के लिए, ठीक है। यहाँ पर आपको फिजिकल की बात कर लेते हैं। सबसे पहले ये बात कर लूँ साथियों, यदि आपके फादर या ब्रदर Army में होंगे तो आपका जो रिलेशन सर्टिफिकेट है तो आप उसको लेकर जाइएगा, तो आपको यहाँ पर हाइट, वेट और चेस्ट में छूट दिया जाएगा, ठीक है। और आप अलग अलग S T, S C, O B C वाले हो तो उसमें भी आपको छूट दी जाती है। ग्राउंड का वेन्यू आपको पता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर आपका ग्राउंड होता है। साथियों यदि यदि आप फाइव पॉइंट थर्टी सेकंड में यदि कार्ड को क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको फर्स्ट ग्रुप में रखा जाता है, साठ मार्क्स दिए जाते हैं। यदि आप वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर ग्राउंड को फाइव पॉइंट पैंतालीस सेकंड में क्वालिफाई करते हो तो आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाएगा और आपको अड़तालीस मार्क्स दिए जाएंगे। तो साथियों I hope कि आप एक्सीलेंट मारें। और पुशअप पर आपको मार्क्स दिए जाते हैं और नाइन फीट दीज किया जाता है और जिग जैग किया करवाया जाता है, ठीक है। इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट रहने वाला है। मेडिकल टेस्ट के बाद आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने हर वीडियो में बताते जाता हूँ, आप देख लीजिएगा, यहाँ पर दिया हुआ है। और सबसे पहले अहम बात साथियों, आपके पास यदि एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आप लेकर जाइएगा, आपको वहाँ बोनस अंक दिए जाते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। एनसीसी ए सर्टिफिकेट वाले को five marks, NCT B certificate वाले को टेन मार्क्स, एनसीसी सर्टिफिकेट वाले को पंद्रह मार्क्स दिए जाते हैं। रिटर्न टेस्ट आपका इसमें पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें दी हुई है। यदि आपको कुछ भी डाउट होता है साथियों तो आप यहाँ पर टोल फ्री नंबर दिया हुआ, आप यहाँ बात कर सकते हो। ये देखिए टेलीफोन नंबर भी दिया हुआ और मोबाइल नंबर भी आपको दिया हुआ, आप वहाँ पर इस पर बात कर सकते हैं। और कोविड नाइन्टीन नो रिस्क सर्टिफिकेट आप बनवा कर लेकर जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो वो बनवा कर लेकर ज़रूर जाइएगा। स्पोर्ट्स कोटा वालों के लिए भी यहाँ पर जो डिप्लोमा आपको दिया जाता है, आप स्टेट लेवल या सेंट्रल लेवल खेलते हैं तो आपको भी वो डिप्लोमा लेकर जाना है, तो आपको इसमें छूट दी जाएगी। तो ये हो गया चरखी दादरी वालों के लिए, ये फाइव डिस्ट्रिक्ट के लिए जो नोटिफिकेशन आया था। अब हम दूसरे नोटिफिकेशन की बात करते हैं।
सेकंड नोटिफिकेशन आप देख रहे हो Army रिक्रूटिंग ऑफिस वाराणसी का है। Army recruiting rally of Ranbankur stadium, army recruiting office Varanasi, the requirement year 2021-22, from 6 सितंबर 2021 टू 30 सितंबर 2021 के बीच में आपका जो है रैली होने वाला है। यहाँ पर कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट दिए हुए हैं आप देख सकते हो। गोरखपुर दिया हुआ है, आजमगढ़, मऊ, बलिया, देवरिया, गाजीपुर, संत रविदास नगर, सोनभद्र, मिर्ज, मिर्ज, मिर्ज़ापुर, चंदौली, जनकपुर एंड वाराणसी ऑफ उत्तर प्रदेश। इसमें इतने डिस्ट्रिक्ट आपको, आप इस जो ए आर ओ से आते हो इतने डिस्ट्रिक्ट का आपका दिया हुआ है। यदि आप इस डिस्ट्रिक्ट से आते हो तो आप अप्लाई इसको कर सकते हो। साथियों जो आपका रैली है वो 6 सितंबर 2021 से 30 सितंबर 2021 के बीच में आपका चलना है और रणबांकुरे स्टेडियम में आपका जो है रैली होना है। Army रिक्रूटिंग ऑफिस वाराणसी, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके 8 जुलाई से होना है और 21 जुलाई तक आपका लास्ट डेट रहने वाला है और आपका जो एडमिट कार्ड है 22 जुलाई से आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब इसमें आपका साथियों कौन कौन सी पोस्ट के लिए आपका जो भर्ती हुआ है वो देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपका सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए है। आपको एज पता है साढ़े सत्रह से इक्कीस ईयर तक आपका एज काउंट किया जाता है और जो आपका एज रहता है एक अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के बीच में आपका एज रहना चाहिए। इसमें हाइट का थोड़ा सा छूट दिया हुआ है, एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर हाइट है और यहाँ वेट पचास के जी है और आपका chest seventy seven plus five impression होना चाहिए। सेकंड पोस्ट आपको जो देखने को मिलने वाली है सोल्जर टेक्निकल, सोल्जर टेक्निकल के लिए है एविएशन से एमुलेशन एग्जामिनेशन की है। साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक आपका एज लिया जाएगा और आपका जो एज काउंट किया जाएगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच में काउंट किया जाना है। और आपका जो हाइट रहने वाला है एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर है और, और वेट पचास के जी रहने वाला है। फिर सेकंड पोस्ट आपको देखने को मिलने वाला है सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की, वेटनरी के, ठीक है। इसमें भी आपका एज और जो है आपका जो कब से कब काउंट किया जाएगा वो सेम रहने वाला है। एक सौ उनहत्तर हाइट है और पचास के जी आपका वेट रहेगा। नेक्स्ट पोस्ट है नेक्स्ट पोस्ट है सोल्जर क्लर्क स्टोर कीपर की है। इसमें भी आपका साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक है और उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार चार के बीच में काउंट किया जाएगा। इसमें आपका हाइट थोड़ा कम लिया गया है, एक सौ बासठ सेंटीमीटर है और वेट आपका पचास के जी रहने वाला है। नेक्स्ट पोस्ट आपको ट्रेडमैन की देखने को मिलने वाली है, टेंथ पास पर है। इसमें भी आपका साढ़े सत्रह से तेईस ईयर तक आपका एज रहने वाला है और आपका एज जो है उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार चार के बीच में लिया जाएगा और आपका जो है हाइट है एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर और चेस्ट पचास के जी आपका रहने वाला है। और एक लास्ट पोस्ट आपकी एट्थ पास के लिए रहेगी सोल्जर ट्रेडमैन की। इसमें भी आपका हाइट, आपका एज सेम रहने वाला है। आपका जो हाइट रहेगा एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर और वेट पचास के जी रहने वाला है। तो ये एट्थ पास वालों के लिए है, जो हाउस कीपर और मेस कीपर के लिए आपका जो है सिलेक्शन होना रहता है। साथियों यहाँ पर लद्दाख वालों के लिए और गोरखास वालों के लिए हाइट और चेस्ट का और वेट का अलग अलग क्राइटेरिया रखा गया है। आप जिस कैंडिडेट जिसमें बिलोंग करते हो तो आपके लिए ये देख सकते हो आपका जो अलग अलग हाइट चेस्ट रखा गया है। मैंने आपको बताया था यदि आपके फादर या ब्रदर Army में होंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको इसमें भी छूट दी जाती है। ग्राउंड का मैंने आपको बता दिया हूँ कि यदि आप सोलह सौ metre five point thirty second में पार करते हो तो आपको फर्स्ट ग्रुप में रखा जाएगा और साठ मार्क्स दिए जाएंगे। यदि आप यही ग्राउंड को आप पैंतालीस सेकंड में पार करते हैं, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में, तो अड़तालीस मार्क्स दिए जाएंगे। तो साथियों, और इसके बाद आपका मेडिकल होना, फिर रिटन टेस्ट होना है। आपका देख सकते हो डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या लगने वाले हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो ये आप पूरे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर ज़रूर जाना है और नो रिस्क सर्टिफिकेट आपको ज़रूर बनवाना है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है Army भर्ती में लेकर जाने के लिए, ठीक है। और साथियों ये आप देख सकते हो, तो ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हो। आपको जो भी डाउट होता है तो आप कमेंट्स कर दीजिएगा। और साथियों आपको यदि जो भी डाउट होता है आप पूछना चाहते हो तो आप इसमें कॉल कर लीजिएगा। यहाँ पर ये टोल फ्री नंबर दिया हुआ है, या आप जो भी आपको प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ पर एक ईमेल भी कर सकते हो और कॉल भी कर सकते हो, आपको ये नंबर दिया हुआ है, ठीक है। साथियों एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप एनसीसी सर्टिफिकेट और स्पोर्ट कोटा वाले होंगे और यदि आपके फादर और ब्रदर Army में होंगे तो आप उसका रिलेशन सर्टिफिकेट लेकर जरूर जाइएगा। यदि आप ये तीनों डॉक्यूमेंट्स आपके पास है तो आप लेकर जाइएगा, आपको Army भर्ती में बहुत छूट दी जाती है। तो I hope साथियों आपको पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। तो आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, आप इसको जाके अप्लाई कीजिए, आपकी भर्ती आ गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाइए और अपनी भर्ती पर फोकस कीजिए। तो I hope जैसे ही कोई न्यू भर्ती आती है तो मैं आपको वीडियो बना कर दे दूँगा। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।